गुड मॉर्निंग एवरीवन। चलिए हम लोग Current Affairs के सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और साइंस एंड टेक के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट और Current Affairs को देखते हैं। सबसे पहले आपके सामने दिख रहा है वो यूरेनियम 241, यूरेनियम 241, यूरेनियम 241 एक नया आइसोटोप मिला है, यानी समस्थानिक मिला है यूरेनियम का। और ये यूरेनियम 241 जो है ये इसका मास नंबर है, जिसको द्रव्यमान संख्या कहते हैं ना, ये मास नंबर है। और कहा जाता है 1979 के बाद पहला ऐसा मौका आया है, यानी पहली बार ऐसा हुआ है जब न्यूट्रॉन से रिच यानी न्यूट्रॉन से संवर्धित यूरेनियम समस्थानिक यानी आइसोटोप की खोज की गई है। इसके, इसके फैक्ट्स ये हैं कि इसका एटॉमिक नंबर 92 है और एटॉमिक मास 241 है। तो इसी एटॉमिक मास के नाम पे इसका नाम, इसका यूरेनियम 241 कर दिया गया है। यूरेनियम 241 के अंदर न्यूट्रॉन की संख्या, प्रोटॉन की संख्या 92 है और न्यूट्रॉन जो है 149 है। तो न्यूट्रॉन 149 होने के कारण, क्योंकि आपको पता है, अ, solar mass, sorry, अ, मास नंबर के अंदर दोनों को ऐड किया जाता है, तो यहाँ पे न्यूट्रॉन, इतना अधिक न्यूट्रॉन वाला ये 1979 के बाद पहला मौका है जब हम, अ, यूरेनियम के आइसोटोप को खोजे हैं। इसके साथ, इसके साथ कुछ और फैक्ट्स ये है कि यूरेनियम 241, यूरेनियम 238 के बाद, यूरेनियम 238 के बाद यूरेनियम का दूसरा सबसे बड़ा आइसोटोप है, यानी समस्थानिक है। और इसके साथ ही इसकी जो अर्ध आयु है यानी हाफ लाइफ है वो 40 मिनट के आसपास अनुमान लगाया गया है। अब सवाल ये उठता है कि इसको खोजा किसने है? तो इसको भारत ने नहीं खोजा, इसको जापान ने खोजा है। जापान में इसको ढूंढा गया है, जापान के high energy accelerator research organisation के द्वारा इसकी खोज की गई है और फिजिकल रिव्यू लेटर्स है उसके अंदर इसको प्र-, प्रकाशित किया गया है, यानी इसके बारे में इंफॉर्मेशन दिया गया है। क्लियर हो गया? तो यूरेनियम 241 खोज लिया गया है। दूसरा पा-, दूसरा पार्क है, दूसरा फैक्ट है, पार्क नहीं फैक्ट है, वो है डिजिटल साइंस। ये ज़्यादा कुछ नहीं है, ये सबसे पहले केरल के अंदर, केरल में, केरल के तिरुवनंतपुरम में, वहाँ टेक्नो सिटी एक एरिया है, उसके अंदर जहाँ पे इस तरह की बहुत सारी बिल्डिंग्स हैं, वहाँ पे इसको खोला स्टार्ट किया गया है। यहाँ पे डिजिटली और इनोवेटिव तरीके से इंटरेक्टिव इनोवेशन जोन होगा, जहाँ पे अलग-अलग तरीके से चीज़ों को दिखाया जाएगा। थ्री डी ये सब पेंटिंग्स होंगे, थ्री डी, अ, टाइप के, अ, स्क्रीन होंगे वहाँ पे, मतलब ये सब अलग-अलग तरीके से वहाँ पे लोग जब जाएँगे तो चीज़ों को देख और समझ सकते हैं। और मोदी जी के द्वारा इसका उद्घाटन किया गया है।
देश का हमारा पहला वायु कूलित यानी air cooled conditioner condenser, air cooled condenser, यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि ये जो एयर कूल्ड कंडेंसर है ये एनटीपीसी की जो यूनिट है, NTPC national thermal power corporation, इसका झारखंड के उत्तरी कर्णपुरा सुपर क्रिटिकल संयंत्र यानी north Karanpura super critical plant के अंदर ये एयर कूल्ड कंडेंसर को स्टार्ट किया गया है। एयर कूल्ड कंडेंसर को स्टार्ट किया गया है। याद रखिएगा कि ये जो करणपुरा है उसके अंदर total three into six six zero, तीन छः सौ साठ मेगावाट का तीन यूनिट बनाया जाएगा। टोटल क्षमता 9080 हो जाएगी इसकी, 9080 हो जाएगी। और इस तरह से इसके अंदर जो एयर कूल्ड कंडेंसर का यूज़ किया गया है उसके कारण कहा जाता है कि पूरे साल में 30.5, 30.5 मिलियन घन मीटर तक पानी बचेगा। और इतना ही नहीं, ये जो ट्रेडिशनल वाटर एयर कंडेंसर का यूज़ किया जाता था उसकी तुलना में लगभग ये 1.3 ही पानी यूज़ करेगा। ऐसा 1.3 वाटर फुटप्रिंट है इसका, कम पानी यूज़ करेगा। और अब सवाल है कि ये जो कर्णपुरा है इससे किसको किसको फायदा मिलेगा? तो झारखंड में है तो झारखंड को तो मिलना ही मिलना है, झारखंड के साथ साथ बगल में बिहार है तो बिहार को मिलेगा, उसके पास में पश्चिम बंगाल है उसको भी मिलेगा, उसके पास में ओडिशा है, तो इस तरह से झारखंड के अलावा बिहार, पश्चिम बंगाल और ओडिशा को ये फायदा मिलने वाला है। बैंडिकूट, बैंडिकूट वर्ल्ड का पहला मैला ढोने वाला क्या है? रोबोट, मैला ढोने वाला रोबोट। देखिए मैला ढोने वाला, ये उठा रहा है ना, तो मैला ढोने वाला रोबोट है। कहाँ पे? भारत में। तो ये सब काम साउथ इंडिया के अंदर बहुत होता है। केरल राज्य में <coughs> दुनिया का पहला मैला ढोने वाला जो रोबोट है उसका नाम है बैंडिकूट, उसको इनोग्रेट किया गया। और ये जो बैंडिक्यूट है, बैंडिकूट है, ये गुरुवायूर सीवेज परियोजना के अंतर्गत लाया गया है। याद रखिएगा केरल ऐसा पहला स्टेट है जहां पे इसका यूज किया जाएगा। किसके लिए? मेन होल, मैन होल्स के लिए इसका यूज किया जाएगा। और ऐसा करने वाला ये पहला राज्य है। और इसको बनाने वाला जो कंपनी है इसका नाम है जेन रोबोटिक, इसके द्वारा इसको स्टार्ट किया गया है। लिक्विड मिरर टेलीस्कोप, सबसे पहला फैक्ट, पहला फैक्ट, ये लिक्विड मिरर टेलीस्कोप जो है ये एक्चुअली लिक्विड ही नहीं है, सिर्फ इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप है। और इतना ही नहीं है, ये 4 मीटर लंबा है, <clears throat> यानी एशिया का सबसे बड़ा हो गया ये, एशिया का सबसे बड़ा 4 मीटर लंबा इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप कहाँ स्थापित किया गया है?
कहाँ स्थापित किया गया? तो सबसे पहले यूके, यूके का मतलब उत्तराखंड, और उत्तराखंड में भी कहाँ? तो उत्तराखंड में आपको पता है कि एरीज है, A R I E S, full form याद कर लीजिए, Aryabhatta research institute of observation sciences. तो एरीज के अंदर, एरीज है उत्तराखंड में, वहां पे उसके ही, उसे, उसी के पेरिफेरी, उसी के परिसर में देवस्थल वेदशाला जो परिसर है उसका, वहां पे इसको स्थापित किया गया है। आपको पता होना चाहिए जो एरीज है ये उत्तराखंड के नैनीताल जिले के अंदर है, चार मीटर ऊंचा है और इसको चौबीस सौ पचास, चार मीटर लंबा है, चौबीस सौ पचास मीटर की ऊंचाई पर रखा गया है। अब आपके मन में आएगा कि क्या भारत ने ही पूरा का पूरा बना दिया? नहीं, इसका डिजाइन और डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग दोनों ही, डिजाइन और निर्माण दोनों ही बेल्जियम का एडवांस मैकेनिकल और ऑप्टिकल सिस्टम कॉरपोरेशन और सेंट्रल स्पैटियल डी लीज ने किया है। तो ऐसा नहीं है ये एशिया का सबसे बड़ा इंस्टॉल किया गया है आर्यभट्ट में, लेकिन इसको, इसको बेल्जियम के द्वारा तैयार किया गया। इसके अलावा ये जो I L M T है, I L M T मतलब इंटरनेशनल लिक्विड मिरर टेलीस्कोप, इसमें बहुत सारे देश हैं। बेल्जियम है, उज्बेक, उज्बेकिस्तान है, पोलैंड है, ब्रिटिश कोलंबिया यूनिवर्सिटी है, मॉन्ट्रियल का, टोरंटो यूनिवर्सिटी है, टोरंटो है, यॉर्क यूनिवर्सिटी है, कनाडा का है। तो ऐसे कई सारे यूनिवर्सिटी ने भी इसमें कॉपरेट किया है अलग-अलग तरीके से। तो इसका काम है वही, अंतरिक्ष में चेक करेगा, नया नया नई नई चीज़ों को खोजेगा, और क्या काम होगा इसका। लिक्विड मिरर टेलीस्कोप का, सॉरी, लिक, ये एक फैक्ट हाथ लगा है, वो फैक्ट ये है कि जम्मू एंड कश्मीर में पहली बार लिथियम मिला है। जम्मू एंड कश्मीर में पहली बार लिथियम मिला है और ये लिथियम मिलना बड़ा ज़रूरी था क्योंकि भविष्य अब इसी पे टिका हुआ है। आप जितना भी गाड़ी यूज़ करते हो इलेक्ट्रिक वाला, बाइक हो, स्कूटी हो या कार हो, या आगे इस तरह से ई रिक्शा है, कई सारी चीज़ें चल रही है इलेक्ट्रिक पे, तो उन सब के अंदर बैटरी यूज़ होता है। इसके अलावा आजकल डिवाइसेस को काफ़ी छोटा और कॉम्पैक्ट और हल्का बनाने के चक्कर में उसमें लिथियम बैटरी का यूज़ किया जा रहा है। लंबे समय तक चलता है, बहुत ही कम स्पेस लेता है, वजन काफ़ी कम होता है। खिलौने में, घड़ी में, अलग-अलग जगह पे, कैमरा में, अलग-अलग जगह पे इसका यूज़ होता है। अब ये लिथियम बैटरी जो रियासी जिला है जम्मू एंड कश्मीर में, माता वैष्णो देवी का जो इलाका है, माता वैष्णो देवी जो है वो रियासी इलाके में है। रियासी डिस्ट्रिक्ट के सलान हैमाना एरिया, रियासी डिस्ट्रिक्ट के सलान हैमाना एरिया में इसको ढूंढा गया है लिथियम को। और अनुमान ये है कि 5.9 मिलियन टन बहुत होता है, 5.9 मिलियन टन ऐसा हो सकता है, ऐसा अनुमान लगाया गया है। और आपको पता है सबसे ज़्यादा कहाँ पे है दुनिया में? चिली में। चिली में कितना है? 9.3 मिलियन मीट्रिक टन, 9.3 मिलियन मीट्रिक टन है। और यहाँ पे ना 5.9 मिलियन टन की बात की जा रही है। तो दोनों में बहुत अंतर है। तो इस तरह से लिथियम का अगर इस इस तरह का हमें मिलता है तो हमारा कॉस्टिंग है काफ़ी कम हो जाएगा, गाड़ियाँ सस्ती हो जाएंगी, क्योंकि बाहर से मंगवाना हमेशा महंगा होता है। अब इस लिथियम के लिए बहुत सारे अलग-अलग तरह के अयस्क हैं, यानी ओर हैं, जिसका यूज़ किया जाता है, मिनरल्स हैं, लाइक पेटालाइट है, लेपिडोलाइट है, स्पोडुमीन है, एम्बालाइगोनाइट है। तो ऐसे कई सारे अयस्क हैं जिससे लिथियम को निकाला जाता है। और आपको पता ही है कि भारत में जो पहला लिथियम, आ, लिथियम बैटरी के निर्माण का जो संयंत्र था वो आंध्र प्रदेश के तिरुपति में स्थापित किया गया। तो ये फैक्ट्स हो गए। चलिए, भारत का जो पोल्ट्री फार्म है वो एवियन इन्फ्लुएंजा से मुक्त हो गया है। भारत का जो पोल्ट्री फार्म है उसको एवियन इन्फ्लुएंजा से मुक्त कर दिया है और इसकी घोषणा भारत ने पहले ही कर दी थी अपने तरफ से। इसको अप्रूवल मिल गया। किससे मिला? वर्ल्ड, किससे मिलता है? World, world organisation for animal health, world organisation for animal health, इसको कहा जाता है विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन। जैसे विश्व स्वास्थ्य संगठन होता है ना, तो विश्व पशु स्वास्थ्य संगठन होता है। इंपॉर्टेंट ये है कि इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, याद कर लीजिएगा, पेरिस में पूछा जा सकता है। पेरिस कहाँ है? फ्रांस में। तो इस तरह से जो भारत ने घोषणा की थी इसको अप्रूवल दे दिया गया है और ये घोषणा हुआ है तेरह अक्टूबर को। तेरह अक्टूबर अंडा दिवस भी मनाया जाता है। तो ये इस तरह से भारत अब हो गया, तो जिसके कारण यूरोपीय कुछ देश और अलग-अलग कंट्री ने अलग-अलग तरीके से इंडियन पोल्ट्री प्रोडक्ट को बैन कर रखा था, वो अब उनको रिलीज करना पड़ेगा, वो उनकी मजबूरी है। एवियन इन्फ्लुएंजा, जिसको बर्ड फ्लू अक्सर हाँ कहते हैं हम लोग, ये जानवरों में फ्लू के रूप में आता है और इसके लिए ये विषाणु जो है उसके कारण ये वायरस होता था। तो खैर इससे अब भारत मुक्त हो चुका है। इसके साथ दूसरा फैक्ट है बेलीज। बेलीज के साथ ये फैक्ट दिया गया कि बेलीज मलेरिया से मुक्त हो चुका है। भारत नहीं हुआ बट बेलीज हो गया। बेलीज को सबसे पहले आप मैप पे देख लीजिए कहाँ है। ये देख रहे हो, ये पहले तो ये बेलीज है, यहाँ पे मैक्सिको दिख रहा है, ग्वाटेमाला दिख रहा है। तो ये वाला जो हिस्सा है ना, जो दक्षिण अमे-, नॉर्थ अमेरिका को साउथ अमेरिका से जोड़ा जोड़ता है, वहां पे इस पर्टिकुलर पॉइंट पे बेलीज आपको दिखेगा। दोनों जगह से उसको रिलेट कीजिए, ठीक है। यहाँ ग्वाटेमाला आ जाएगा, ये बेलीज है, ऊपर में ये मैक्सिको वाला इलाका है, तो ये बेलीज है। तो बेलीज यहाँ पे है। अब बेलीज क्या हुआ है, बेलीज मलेरिया से आज़ाद हो गया। मीड अमेरिका का, मध्य अमेरिका का ये दूसरा देश है और अमेरिका का ओवरऑल चौथा देश बन गया, जिसमें अर्जेंटीना, अल सल्वाडोर, पराग्वे ये सब भी हो चुके हैं। तो अर्जेंटीना, अल सल्वाडोर, पराग्वे के बाद ये चौथा देश है और अल सल्वाडोर के बाद ये मीड अमेरिका का दूसरा देश बन गया है।
और इसके साथ साथ 2023 में कई सारे देश मलेरिया मुक्त हुए, जैसे अजरबैजान, तजाकिस्तान, और उसके बाद ये तीसरा देश बना है जो मलेरिया से मुक्त हुआ है। तो इतना काफ़ी है बेलीज के लिए। आगे R twenty one, R twenty one क्या है? R twenty one matrix M भी कहते हैं उसको। आर ट्वेंटी वन मलेरिया रोधी एक वैक्सीन है और ये दूसरा ऐसा वैक्सीन है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है। डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो अप्रूवल दिया गया है मलेरिया रोकथाम के लिए, उसमें आर ट्वेंटी वन एक नया, एक दूसरा, दूसरा अप्रूवल वाला मैट्रिक्स हो गया है, दूसरा अप्रूवल वाला वैक्सीन हो गया है। इसमें इसको बनाया है किसने? तो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी यूके का। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का जो जेनर इंस्टीट्यूट है, एक तो वो यूके वाला, दूसरा सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इन दोनों के द्वारा इसको बनाया गया है। अब ये जो R T S S A S O I है, इसको, इसका जो कॉमर्शियल नेम है, उसका कॉमर्शियल नेम का नाम है मास्क्यूरिकस। तो मास्क्यूरिकस के नाम से ये आ, शायद बिकेगा, अभी तक पूरा पता नहीं चला है, लेकिन इसके अंदर ध्यान रखिएगा कि आर ट्वेंटी वन मैट्रिक्स एम इसका नाम दिया गया है। तो R twenty one oblique matrix M ये इसका नाम है और ये दूसरा अप्रूव्ड डब्ल्यू एच ओ के द्वारा टीका है। इसके अंदर कई सारे अलग-अलग देश ने भी इसके अंदर सपोर्ट किया है, जैसे यूरोपीय निवेश बैंक है, वेलकम ट्रस्ट है, तो अलग-अलग लोगों के, अलग-अलग एजेंसियों के द्वारा भी फिनेंशियल सपोर्ट किया गया है इसके अंदर। ये क्या करता है, मलेरिया के खिलाफ जब ये वैक्सीन जाता है तो डिफेंस, जो हमारा इम्यून सिस्टम है मलेरिया से लड़ने के लिए, उसको ये तेज कर देता है। और बेसिकली जितने भी वैक्सीन्स होते हैं वो वही काम करते हैं, उस बीमारी के लड़ने की क्षमता को बढ़ा देते हैं। इसको ठीक से समझ भी लो और जान भी लो। सीकल सेल एनीमिया, देखिए अभी भारत सरकार के द्वारा एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया, यानी मिशन लॉन्च किया गया है, उसका नाम है N S C E M, national sickle cell anaemia उन्मूलन यानी elimination mission, national sickle cell anaemia anaemia elimination mission. अब यहाँ पे ध्यान रखना, दो फैक्ट है। सबसे पहले कि जो सीकल एनीमिया क्या होता है तो हम लोग बाद में अभी देखेंगे, लेकिन सीकल एनीमिया को हटाने के लिए नरेंद्र मोदी जी के द्वारा मध्य प्रदेश के शहडोल जिले से, एमपी मध्य प्रदेश के शहडोल जिले से इसका उन्मूलन किया गया, पहला फैक्ट है। दूसरा, 2047 तक इसको रिमूव कर लिया जाएगा, इसको एलिमिनेट कर दिया जाएगा, ऐसा टारगेट है। तो दो है, मध्य प्रदेश के शहडोल से स्टार्ट किया गया और 2047 तक टारगेट किया गया इसको हटा देने का।
अब इसके साथ और फैक्ट क्या है, कितने स्टेट में स्टार्ट किया गया शुरुआत में? सत्रह, जहां स्किल एनीमिया बहुत अधिक है, ऐसे टारगेटेड सेवनटीन स्टेट के अंदर 278 डिस्ट्रिक्ट को टारगेट किया गया है। इसमें आदिवासी तो लगभग सब आ जाएंगे, इसके अलावा जहां हाई रिस्क है इसका, उन सबको इसके अंदर डाला गया है। वहां स्क्रीनिंग होगी, मैनेजमेंट किया जाएगा, कैसे उसको रोका जाए अलग अलग जगह पे अलग अलग तरीकों से, उन सब पे काम होगा। इन सेवनटीन्थ स्टेट में सत्रह में सत्रह राज्यों में कौन कौन है? तो सत्रह राज्यों में बिहार है, इन सत्रह राज्य में उत्तर प्रदेश है, उत्तराखंड है, मध्य प्रदेश है, गुजरात है, महाराष्ट्र है, राजस्थान है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड, पश्चिम बंगाल, ओडिशा, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, असम और आंध्र प्रदेश। टोटल सत्रह हो गए ना, ये सत्रह है। याद इसमें देखिए होता क्या है बेसिकली, जो सिकल होता है, सिकल के अंदर आ, ये एक सब सबसे पहले समझो कि हेरिडिटरी वाला रोग है, अनुवांशिक रोग है, पुश्तैनी आता है। इसमें होता ये है कि जो भी जिनको भी इस तरह की बीमारी है तो उनका जो रेड ब्लड सेल है उसके अंदर ऑक्सीजन की हो जाती है कमी। तो ऑक्सीजन की कमी होने के कारण वो काफ़ी हार्ड हो जाता है, ये देखो हार्ड हो जाता है और अर्ध गोलाकार हो जाता है, पूरा राउंड शेप नहीं होगा, ये अर्ध गोलाकार टाइप का हो जाएगा। तो जो अलग शेप होना चाहिए ना उस तरह का नहीं होता। तो इसके कारण क्या होता है, इसको कहते हैं सीकल एनीमिया। सीकल एनीमिया इसके कारण होता यह है कि जो सीकल है, जो जिस तरह इस तरह सेल है, तो सीकल सेल क्या करता है, जो धमनी है, आर्टरीज है, उसके अंदर दिक्कत क्रिएट करता है और शरीर में हेमोग्लोबिन और ब्लड की कमी होने लगती है, तो उसी को सीकल एनीमिया कहते हैं। और 19 जून को सीकल एनीमिया जागरूकता दिवस मनाए जाने की मनाया जाता भी है, तो ये फैक्ट है सीकल एनीमिया को लेकर। तो आज के लिए इतना ही, फिर हम लोग नेक्स्ट क्लास में नए फैक्ट्स के साथ मिलेंगे।